Hey friends, welcome to my YouTube channel. आज आपके लिए kathal recipe लेके आई हूँ, जिसके लिए मैंने वन kg कटहल लिया है। उसके साथ दो प्याज और थोड़ा लहसुन। आपने पहले थोड़ा तेल डालना है कढ़ाई में और उसको अच्छे से गर्म होने देना है। जब तक आपका तेल गर्म होता है उतने को आप प्याज चॉप कर लीजिए। उसके साथ Hari mirch और लहसुन को आपस में कूट लीजिए किसी चीज़ से, और आपने चेक करना है कि तेल गर्म हुआ है कि नहीं हुआ है। और हाँ फ्रेंड्स, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए, जब कटहल आप साफ़ करते हैं तो उसको अच्छे से साफ़ करना है। जैसे ही तेल गर्म होता है, आपने इसमें चेक करके कटहल, सारा कटहल इसमें डाल देना है और उसको अच्छे से मिक्स करते रहना है। अच्छे से मिक्स करके उसको ढक लेना है और इसको तब तक पकाना है जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाता, इसको तब तक आपने पकाता रहना है। और इस बात का ध्यान रखें कि इसकी आंच बिल्कुल सिम करनी है और इसको धीमी आंच में ही पकाना है। 20 मिनट तक इसे धीमी आंच में पकाते रहें और बीच-बीच में इसको हिलाते रहें। कटहल को सॉफ्ट होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए आप आराम से इसको हिलाते रहें और देखते रहें कि कहीं ये नीचे तो नहीं लग रहा है। जैसे आपको लगे कि थोड़ा सॉफ्ट होने लगा है, आपने इसमें नमक, haldi और जीरा ऐड कर देना है थोड़ा। उसके बाद आपने इसको पाँच मिनट के लिए ढक देना है और इसमें अच्छे से भाप लगने देनी है, जिससे ये सॉफ्ट होता रहेगा। और इसको एक बार चेक ज़रूर कर ले खोल के कि अच्छे से सॉफ्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। जैसे सॉफ्ट हो जाएगा, आपने एक प्लेट लेनी है और उसमें ये सारा निकाल देना है। आप चाहे तो तड़का लगाने के लिए दूसरी कढ़ाई का यूज़ कर सकते हैं, किसी बर्तन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको धो के साफ़ कर कर लिया है। अब आपने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालना है, क्योंकि oil पहले भी डाल चुके हैं तो आप अपने हिसाब से डाल लेना। जब तक oil गर्म होता है, लहसुन और प्याज को बारीक बारीक काट के रख लेना है। उसके बाद आपने तेल को चेक करना है कि गर्म हो गया है और उसमें थोड़ा सा ज़ीरा ऐड।
जीरा ऐड करने के बाद आपने उसमें प्याज डाल देना है और अच्छे से इसको मिक्स करके छोड़ देना है। प्याज को हिलाते रहना है, चेक करना है, इसको ज़्यादा नहीं भूनना, बस थोड़ा कच्चा ही रखना है। उसके बाद जो आपने लहसुन और मिर्च का पेस्ट बनाया था वो डाल देना है इसमें। जो भी आप काम करेंगे वो धीमी आंच पे ही करना है, इससे आपकी जो सब्ज़ी है उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आपने अकॉर्डिंग टू यू जैसे भी आपको पसंद है उसमें haldi, मिर्च, नमक सारा कुछ ऐड करके छोड़ देना है। आप चाहे तो इसमें टमाटर भी डाल सकते हैं, मैंने स्किप कर दिया है। उसके बाद जो आपने कटहल तल के रखा था उसको इसमें डाल देना है और अच्छे से हिला देना है, जिससे हर एक पीस में अच्छे से नमक मिर्च लग जाए। अब आपने पाँच से दस मिनट के लिए इसको ढक लेना है। तब तक आप अपना गैस चूल्हा साफ़ कर दो और अच्छे से साफ़ सफाई करके अगर आपने रोटी बनानी है तो आप रोटी बना सकते हैं। मैं हमेशा जब भी कोई काम करती हूँ तो साथ के साथ गैस चूल्हा अपना साफ़ कर लेती हूँ, इससे ज़्यादा गंदगी नहीं फैलती, साफ़ आपकी किचन साफ़ रहती है। आप भी ये ट्रिक अपना लो। जब तक आ, आपकी सब्ज़ी तैयार हो रही है तब तक आप रोटी बना लो और सर्व कर लो, एंजॉय करो। और हाँ फ्रेंड्स, ये YouTube पे मेरी पहली वीडियो है। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना प्लीज़। मुझे ग्रो करने के लिए आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। प्लीज़ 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 फ्रेंड। और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये कैसा, कैसी सब्ज़ी लगी, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका। लेकिन अगर आप इस तरीके से kathal ki sabji बनाते हैं ना, यकीन मानिए दोस्तों बहुत अच्छा रिज़ल्ट। मुझे पहले नहीं बनाना आता था, जैसे मैंने ये ये ट्रिक अपनाई तो बहुत अच्छा लगता है। मेरे हस्बैंड भी बहुत अच्छे से चाह के खाते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है। चाहे आप सब्ज़ी बनाएं या रोटी बनाएं, जैसे ही आप काम कर लो साथ के साथ अपनी किचन को क्लीन कर लो, इससे आपका काम भी नहीं फैलेगा और आप रिलैक्स होके अपना एंजॉय कर सकते हैं। और दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना प्लीज़, क्योंकि ये मेरी फ़र्स्ट वीडियो है YouTube के लिए, उतनी अच्छी एडिटिंग भी नहीं है, पर फिर भी मैं कोशिश किया कि मैं आपको, आप लोगों के साथ ये शेयर कर सकूँ। Thank.